So hello guys, welcome back to new video session. आप सबका rojgar live आपके अपने प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। और आज के इस सेशन के अंदर हम CCS leave rule 1972 देखने वाले हैं। मैंने इससे पहले के वीडियो सेशन में आपको सीसीएस कंडक्ट रूल्स के क्वेश्चंस करवाए कि किस तरह के सवाल यहाँ से बनने वाले हैं, जो आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। फिर चाहे आप डबल ए ओ की पोस्ट की तैयारी कर रहे हो या फिर जूनियर असिस्टेंट की आप तैयारी कर रहे हो, एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हो, तो इन तमाम एग्जाम्स के अंदर जो है सवाल आपसे सीसीएस रूल्स के पूछे जाएंगे। तो किस प्रकार के सवाल आपको पढ़ने हैं, किस प्रकार के क्वेश्चंस आपको तैयार कर लेना है, क्या लेवल रहेगा, ये सब चीज़ें इस सेशन में आपको समझ में आने वाली है। तो सेशन को पूरा देखना है, ध्यान से देखना है, कमेंट करके जरूर बताना है। अगर आप चाहते हो कि मैं ये सेशन कंटिन्यू रखूं तो इसके लिए आपको कमेंट करना है। बाकी टेस्ट सीरीज वगैरह और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको इस धोरा क्लासेस के कोर्स के अंदर मिल जाएंगे। धोरा क्लासेस अपनी एप्लीकेशन है जिस पर एम्स का न्यू बैच चल रहा है। मात्र सात सौ निन्यानवे महा ऑफर के तहत आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इतने सारे लोगों ने आप इस बैच को ज्वाइन करके जो प्यार दिखाया उसके लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी खुशी में इस सात सौ निन्यानवे के बैच में आपको सीसीएस के रूल्स, कंप्यूटर के नोट्स, हॉस्पिटल अटेंडेंट के नोट्स, ठीक है, और उसके बाद में सिक्योरिटी कम फायर जमादार के नोट्स, ये सब हम प्रोवाइड करवा रहे हैं। और साथ में जो बच्चे ऑफिस अटेंडेंट या स्टोर अटेंडेंट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी पूरी तरह से व्यवस्था में लगे हुए हैं। उम्मीद करता हूं जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए इस कोर्स के अंदर जो नोट्स है वो प्रोवाइड करवा देंगे। तो जो साथी अभी कोर्स लेकर तैयारी करना चाहता है वो जल्दी से जल्दी जाकर धोरा क्लासेस एप्लीकेशन के इस ऑफर का फायदा उठा लेवे। गूगल प्ले स्टोर से भी आप इंस्टॉल कर सकते हो और लिंक भी आपको कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एप्लीकेशन का, ठीक है। और हेल्पलाइन नंबर भी आपको दिया है जिस पर आप व्हाट्सअप मैसेज कॉल कर सकते हो। इसके बाद में चलिए क्लास शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल आप लोगों के सामने है और इसमें आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया है वह तारीख जिस दिन सीसीएस लीव नियम उन्नीस सौ बहत्तर लागू हुआ था। यानी सीसीएस जो लीव रूल है 1972 का, ये कब लागू हुआ? आप सबको पता है कि एक जून 1972 को ये रूल जो है लागू किया गया था, यानी ऑप्शन तीन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए सबके अंदर उन्नीस सौ बहत्तर आपको दिया है तो ऑप्शन आपको क्लोज मिलने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके बाद में आपसे सवाल पूछा गया सीसीएस लीव नियम उन्नीस सौ बहत्तर लागू नहीं है, किस पर यह लागू नहीं होते हैं? मैंने आपको जब कंडक्ट रूल करवाए थे तो उसके अंदर भी इस तरह के सवाल बने थे और इस तरह के सवाल लगातार देखने को मिलते हैं।
जब जूनियर अकाउंटेंट अकाउंटेंट की वैकेंसी आती है, ठीक है, लेखाकार की वैकेंसी आती है, लेखा अधिकारी की वैकेंसी आती है, तो इन तमाम परीक्षाओं के अंदर ऐसे सवाल बनते हैं जिनमें लेखा जोखा का काम होता है। लेकिन एम्स ने क्या किया है कि पहले से ही चीजें अप्लाई कर दी है कि पहले ही आप सीख लो भैया, आगे आपको सिखाना ना पड़े। देखिए CCS Leave 1972 लागू किस पे नहीं होता है? सिविल सेवाओं में नियुक्त व्यक्तियों पर तो बिल्कुल लागू होता है। गैर वैधानिक विभागीय कैंटीनों के कर्मचारियों पर लागू होता है। केंद्र सरकार के अधीनस्थ नियुक्त सरकारी कर्मचारियों पर बिल्कुल लागू होता है। व्यक्तियों जिसको आकस्मिकताओं से भुगतान किया, आ, मतलब ऐसे व्यक्ति जिनको आकस्मिकताओं से भुगतान किया गया है, ठीक है, अगर आकस्मिकताओं से भुगतान किया गया तो उसके ऊपर ये रूल अप्लाई नहीं होते हैं, ठीक है, ये छुटपुट खर्चों के अंदर शामिल होता है। तो ये वाला जो है ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा, यानी ऑप्शन चार इसका क्या है, सही उत्तर है कि जिन व्यक्तियों को आकस्मिक निधि से जो विभाग की होती है उसमें से भुगतान किया जाता है उनके ऊपर ये नियम लागू नहीं होते हैं, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़िए, अगला सवाल, यदि कोई सरकारी कर्मचारी अस्थायी रूप से भारत में विदेशी सेवा में प्रतिनियुक्त किया जाता है, क्या बोला गया है कि कोई भी सरकारी कर्मचारी अस्थायी रूप से भारत की विदेशी सेवा के अंदर उसको नियुक्ति दी जाती है तो कौन सा अवकाश नियम लागू होगा? अवकाश नियम कौन सा लागू होगा, यह सवाल है। अगर किसी व्यक्ति को विदेशी सेवा के अंदर नौकरी दे दी है अस्थायी तौर पर, विदेशी सेवा के अवकाश नियम, CCS छुट्टी नियम 1972 जो हम पढ़ रहे हैं, CCS छुट्टी नियम और विदेश सेवा छुट्टी नियम, या इनमें से कोई नहीं, तो सही ऑप्शन करेंगे कि उन पर कौन सा नियम लागू होगा, CCS छुट्टी नियम 1972, यानी CCS Leave Rule 1972 लागू होगा, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा जी, दो हो जाएगा। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, पूछा गया है ईएल एचपीएल। देखो ईएल एचपीएल इन सब के बारे में आपको पता कर ही लेना है क्योंकि नौकरी करोगे तो ये काम आएगा, ठीक है। इसका मतलब होता है अर्न्ड लीव, ठीक है, अर्न्ड लीव किसका, ईएल का। एचपीएल का मतलब होता है half pay leave, half pay leave. एक होता है आईएल, इसको बोलते हैं इल लीव। एक होता है सीएल, इसको बोलते हैं कैजुअल लीव, ठीक है। इस तरह से ये जो लीव्स है ये दी जाती है, यानी छुट्टियां मिलती है, ठीक है। अब इसमें आपसे सवाल में क्या पूछा गया है, मैं लिख देता हूं यहां, बाद में पढ़ने में आसानी हो नोट्स में। ये आपको धोरा क्लासेस एप्लीकेशन पे Pdf दे देंगे, वहां से आप Download कर लेना, ठीक है, वहां उपलब्ध करवा देंगे, पीछे वाली भी और ये वाली भी, ठीक है।
बोला है ELHPL के संबंध में अधिकतम कितने दिनों की संख्या में औद्योगिक प्रतिष्ठान में नियुक्त एक सरकारी कर्मचारी द्वारा बुनाया जा सकता है जो फैक्ट्रीज अधिनियम 1948 द्वारा शासित है। अगर कोई ऐसी फैक्ट्री है जो फैक्ट्रीज अधिनियम 1948 से शासित है तो उसमें उस प्रतिष्ठान के अंदर एक कर्मचारी को लगाया जाता है, तो कितने दिन तक उसको उसमें बुनाया जा सकता है, उसमें रखा जा सकता है? तो ऑप्शन क्या करेंगे, तीन, यानी 300 दिन तक उस आदमी को उसमें लगाया जा सकता है। फिर सवाल पूछा गया, जब कोई सरकारी कर्मचारी किसी विशिष्ट प्रकार की छुट्टी के लिए आवेदन करता है, अगर कोई भी कर्मचारी विशिष्ट प्रकार की छुट्टी के लिए आवेदन करता है तो छुट्टी स्वीकृत करने वाले प्राधिकारी के पास इसकी शक्ति नहीं होती है। जो भी अधिकारी छुट्टी देता है तो छुट्टियों के संबंध में उसके पास कुछ स्पेशल राइट्स होते हैं जिनका यूज वो जब कर्मचारी छुट्टी का बोलते हैं, छुट्टी की एप्लीकेशन डालते हैं, तब वो करता है। तो ऐसी कौन सी शक्ति है जो उस प्राधिकारी के पास में या उच्च अधिकारी के पास में नहीं होती है अगर कोई विशिष्ट छुट्टी की मांग करता है? तो पहला है प्रतिबंध, दूसरा है अस्वीकार करना, तीसरा रद्द करना, चौथा अल्टार। देखो प्रतिबंध करना ये सही है, कर सकता है। अगर बहुत बार इमरजेंसी टाइम होता है तो कर्मचारी को बाधित किया जाता है कि आपको छुट्टी नहीं मिलेगी। अस्वीकार कर सकता है, उसके पास ये शक्ति होती है। छुट्टी की एप्लीकेशन को रद्द कर सकता है, ये भी उसके पास में अधिकार होता है। अल्टार नहीं कर सकता है। ऑप्शन नंबर क्या कर देंगे जी, चार कर देंगे। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्या पूछा गया है आप लोगों से। पूछा है कि एक सरकारी कर्मचारी को अपने खाते में छुट्टी के लिए कोई दावा करना बंद हो जाता है यदि उसने ऐसा किया हो। भाई एक कर्मचारी जो होता है वो अपने खाते में छुट्टी के लिए कोई दावा कर सकता है, उसके पास राइट होता है, लेकिन छुट्टी का दावा करना बंद हो जाता है, कैसी सिचुएशन के अंदर बंद होता है ये सवाल है। पहली सिचुएशन, सरकारी सेवा में एक और नियुक्ति लेने के लेने के लिए इस्तीफा दे दिया हो। अगर मान लो उसने सरकारी सेवा में कोई अन्य नियुक्ति लेने के लिए इस्तीफा दे दिया हो तो क्या उसका दावा बंद हो जाएगा? कि भाई जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति जॉब कर रहा है आर्मी के अंदर, आर्मी से उसने क्या किया, आर्मी से कोई दूसरा डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिया, असिस्टेंट की पोस्ट ज्वाइन कर ली, तो क्या पहले वाली जो आर्मी की उसकी लीव है क्या वो आगे उसका दावा कर सकता है या वो दावा बंद हो जाएगा? इस बात को समझिए। फिर दिया है सेवानिवृत्त, सेवानिवृत्त होने के बाद में वो दावा नहीं कर सकता। बर्खास्त कर दिया गया हो, यदि उसको बर्खास्त कर दिया गया हो तो वो दावा नहीं कर सकता। बहाल कर दिया गया हो तो वो दावा नहीं कर सकता। सही उत्तर है बर्खास्त अगर कर दिया जाता है तो फिर वो जो है डिसमिस कर दिया जाता है, बर्खास्त कर दिया जाता है तो वो दावा नहीं कर सकता है। बहाल करने पर दावा कर सकता है। सेवानिवृत्त होने के बाद में भी अगर उसकी लीव है, छुट्टियां हैं, तो उसका पेमेंट मिलता है। छुट्टियों का क्या होता है, अगर आप नहीं लेते हो तो पेमेंट मिलेगा, अगर ले लेते हो तो आपका जो पेमेंट है उसमें से पेमेंट नहीं कटेगा, अगर नहीं लेते हो तो पेमेंट में बढ़ोतरी हो जाएगी, यानी छुट्टियों के पैसे आपको मिल जाएंगे।
चलिए इसके बाद सवाल क्या पूछा गया जी? सवाल पूछा गया है, यदि कोई सरकारी कर्मचारी एक प्रकार की छुट्टी को दूसरे प्रकार की छुट्टी में परिवर्तित करने का दावा करता है तो उसे एक अवधि के भीतर राशि के लिए आवेदन करना चाहिए। अब बताओ कि एक व्यक्ति जो है वो एक प्रकार की छुट्टी को दूसरे प्रकार की छुट्टी में परिवर्तित करना चाहता है, ठीक है, जैसे अर्न्ड लीव है उसको कैजुअल लीव में, कैजुअल लीव को अर्न्ड लीव में या एचपीएल में अगर वो चेंज करना चाहता है तो उसके लिए कितने समय का, कितना समय उसके पास में होता है? पंद्रह दिन, तीस दिन, पैंतालीस दिन या नब्बे दिन? तो उसके लिए तीस दिन का समय निर्धारित किया गया, यानी ऑप्शन दो, ये तीस दिन का समय होता है, ठीक है। ईएल के साथ जोड़ा जा सकता है। ईएल अभी मैंने बताया अर्न्ड लीव होती है, कमाई हुई छुट्टी होती है, जो बचा बचा के रख, रखता है कोई कर्मचारी उसको बोलते हैं ईएल। ईएल के साथ जोड़ा जा सकता है आकस्मिक अवकाश, अर्धवेतन अवकाश या मातृत्व अवकाश, ये तीन तीन का जोड़ा दिया हुआ है कि भाई ईएल के साथ किसको जोड़ा जा सकता है। अध्ययन अवकाश, आकस्मिक अवकाश, मातृत्व अवकाश। फिर दिया है बीमारी की छुट्टी, आधा वेतन छुट्टी, मातृत्व छुट्टी। फिर दिया आकस्मिक अवकाश, पितृत्व अवकाश या मातृत्व अवकाश। तो ईएल जो होती है ना उसको बीमारी की छुट्टी के साथ में जोड़ा जा सकता है, आधा वेतन छुट्टी में जोड़ा जा सकता है और मातृत्व की छुट्टी में भी जोड़ा जा सकता है, यानी इन तीनों के अंदर जो है जोड़ा जा सकता है अर्न्ड लीव को, ठीक है। इसके बाद सवाल पूछा गया आकस्मिक अवकाश को के साथ जोड़ा जा सकता है। जो आकस्मिक अवकाश होता है बहुत ज्यादा अर्जेंट लीव होती है, ठीक है, एल जिसको बोलते हैं, यूएल, यूएल जिसको बोलते हैं, अर्जेंट लीव जो होती है, ठीक है, या इमरजेंसी लीव जो होती है उसको किसमें जोड़ा जा सकता है? विशेष आकस्मिक अवकाश में, अर्जित अवकाश में, अर्धवेतन अवकाश में या इनमें से कोई नहीं। तो आकस्मिक को किसमें? आकस्मिक में ही जोड़ेंगे, यानी ऑप्शन क्या करेंगे, एक बिल्कुल सही उत्तर इसका कर देंगे। इसके बाद में देखिए जी सवाल पूछा गया किस छुट्टी, किस छुट्टी को किसी अन्य प्रकार की छुट्टी के साथ नहीं जोड़ा जा सकता, यानी ऐसी कौन सी छुट्टी है जिसको किसी अन्य प्रकार की छुट्टी के साथ नहीं जोड़ा जा सकता है। अर्जित अवकाश को अभी हमने बात करी थी, अर्जित अवकाश जो अर्न्ड लीव होती है उसको जोड़ा जा सकता है। प्रसूति अवकाश को, विशेष आकस्मिक अवकाश को या आकस्मिक अवकाश को ऑप्शन करेंगे चार, यानी आकस्मिक जो अवकाश है उसको अन्य प्रकार की छुट्टी के साथ में नहीं जोड़ा जाएगा, खाली विशेष आकस्मिक अवकाश या आकस्मिक अवकाश कह सकते हैं। किसी भी प्रकार की निरंतर छुट्टी की अधिकतम अवधि जो एक स्थायी सरकारी कर्मचारी को दी जा सकती है, यानी अधिकतम आपसे ऐसी अवधि पूछे कि भी एक सरकारी कर्मचारी को अधिकतम कितनी छुट्टियां दी जा सकती है। भाई कुछ छुट्टियां तो सरकार देती है, उसके बाद कुछ छुट्टियां वो ले लेता है, लेकिन कोई कर्मचारी जबरदस्ती बहुत छुट्टियां लेना चाहे तो उसको अधिकतम कितनी छुट्टियां दी जा सकती है? सही ऑप्शन होगा पांच साल तक उसको छुट्टी दी जा सकती है। ऑप्शन क्या कर देंगे इसका, तीन कर देंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री।
फिर देखिए सवाल पूछा है, राजपत्रित सरकारी कर्मचारी का अवकाश खाता किसके द्वारा रखा जाता है? बहुत अच्छा सवाल है। अगर कोई राजपत्रित अधिकारी है, ठीक है, कोई गजेटेड ऑफिसर है, गजेटेड कोई कर्मचारी है, तो उसकी छुट्टियों का खाता किसके पास रहेगा? लेखा परीक्षा कार्यालय के पास, वह स्वयं ही रख लेगा, वेतन एवं लेखा कार्यालय के पास, या कार्यालय का जो प्रमुख होता है उसके पास। तो भाई जो राजपत्रित अधिकारी होते हैं उनका जो ब्यौरा है वो कार्यालय का प्रमुख रखता है, यानी हेड ऑफ ऑफिस रखता है, ठीक है, हेड ऑफ ऑफ ऑफिस, ठीक है, सॉरी एच डबल ओ हो गया ना। इसके बाद में आगे देखिए, यदि कोई सरकारी कर्मचारी है तो उसे कोई छुट्टी नहीं दी जाएगी। कब, किस स्थिति में उसको कोई छुट्टी नहीं दी जाएगी? सेवानिवृत्त की तैयारी करने के लिए छुट्टी पर नहीं मिलेगी, निलंबा निलंबनाधीन स्थिति के अंदर उसको छुट्टी नहीं दी जाएगी, एक परीक्षक के रूप में काम करने के लिए छुट्टी नहीं दी जाएगी, उचित अनुमति के साथ विदेशी यात्रा की छुट्टी नहीं दी जाएगी। सही ऑप्शन हो जाएगा अभी ऑप्शन नंबर दो, यानी अगर कोई अधिकारी निलंबाधीन है तो उसको छुट्टी नहीं दी जाएगी। ऑप्शन क्या कर देंगे, दो कर देंगे, ठीक है। फिर सवाल पूछा, एक राजपत्रित सरकारी कर्मचारी को सीजीएचएस लाभार्थी है, उसे चिकित्सा आधार पर छुट्टी देने के लिए एक चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना आवश्यक है। भाई क्या होता है कि कर्मचारी कोई अगर बीमार होता है तो सीजीएचएस का वो लाभार्थी होता है, सीजीएचएस जो छुट्टी मिलती है उसका वो लाभार्थी होता है। उस समय उसको क्या होता है, एक चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना पड़ता है, और वो चिकित्सा प्रमाण पत्र जो होता है वो किसके द्वारा जारी हुआ होना चाहिए, सिंपली इस सवाल का मतलब यह है। तो ये पहला दिया है आरएमपी यानी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर का प्रमाण पत्र चलेगा, एएमए अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन के द्वारा जारी किया गया प्रमाण पत्र चलेगा, या सीजीएचएस डिस्पेंसरी में जो डॉक्टर होता है उसका प्रमाण पत्र चलेगा, या एक प्राइवेट नर्सिंग होम का प्रमाण पत्र चलेगा। तो इसके अंदर सीजीएचएस डिस्पेंसरी का डॉक्टर होता है उसी का प्रमाण पत्र इसमें चलता है। फिर सवाल पूछा, छुट्टी स्वीकृत करने वाला प्राधिकारी चिकित्सा आधार पर छुट्टी के लिए आवेदन के मामले में चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने से छूट दे सकता है। यदि आवेदन की की गई छुट्टी की अवधि इससे कम हो तो वो क्या करेगा? यदि आवेदन की गई छुट्टी की अवधि जो है अवधि जो है वो कम है, चिकित्सा प्रमाण पत्र के अनुसार वो अवधि जो है उस चिकित्सा प्रमाण पत्र की अवधि कम है और उसने आवेदन ज्यादा छुट्टी का कर रखा है, तो ऐसे में वो क्या कर सकता है, यानी तीन दिन की जो अवधि है वो उसकी रख सकता है, यानी ऑप्शन क्या कर देंगे, दो कर देंगे, यानी तीन दिन की छुट्टी जो है उसको मिल सकती है।
चलिए, तो आज की क्लास के मैंने सारे इंपॉर्टेंट सवाल करवाए, उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आया है, क्योंकि मैंने आपको दिल से समझाने की कोशिश करी है। और ऐसे ही निरंतर सेशन अगर आप चाहते हो तो जरूर आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना है, सेशन को लाइक और शेयर करना है। rojgar live पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ऑफर आपके लिए सात सौ निन्यानवे के अंदर उपलब्ध है। कोर्स धोरा क्लासेज एप्लीकेशन पर है, ये हेल्पलाइन नंबर है। और कोर्स को इतना सारा प्यार देने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं आगे नई क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को thank you. जय हिंद, जय भारत।